Welcome friend, my name is Mohammad Ashraf और आप सभी को स्वागत है हमारे YouTube channel Asraf tech पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको Android phone का दो ऐसा hidden tric बताएंगे जिसे देखने के बाद आपका दिल खुश हो जाएगा और आप ये पूछने पे मजबूर हो जाओगे आखिर आपने ये पहले क्यों नहीं मुझे बताया था। इसे करने के लिए हो तो आप पहले से कोई सा भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर कर रखे होगे। अगर आपने किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रखा है तो अभी उस एप्लीकेशन को डिलीट कर दें। तो क्या है फीचर जानने के लिए आपको वीडियो को अंत तक पूरा देखना पड़ेगा। चलिए आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक वीडियो को फाइल मैनेजर से ओपन करके रखा है। तो आप यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे होंगे एक वीडियो यहाँ पर मैंने ओपन करके रखा है। इस वीडियो को अगर मैं एम पी थ्री पे कन्वर्ट करना चाहूँ तो एम पी थ्री पे कन्वर्ट करने के लिए मुझे किसी भी एप्लीकेशन के जरिए एम पी थ्री पे कन्वर्ट करना पड़ता था। पर आप किसी भी वीडियो को, किसी भी सॉन्ग को अगर एम पी थ्री में सुनना चाहते हैं, सिंपली आपको क्या करना है, इसको आपको सबसे पहले सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको मोर पर क्लिक करना है और यहाँ से इसे रीनेम पर क्लिक करना है। रीनेम पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से आपको इसके आखिरी में ले जाना है और यहाँ से इसको काटना है और यहाँ पे आपको एम पी थ्री लिख देना है। एम पी थ्री लिखकर यहाँ से आपको ओके करना है। तो ये जो आपका वीडियो था वो यहाँ पर एम पी थ्री पर कन्वर्ट हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वीडियो को आप सिर्फ आप एम पी थ्री में सुन पाएंगे, इसका वीडियो यहाँ पर प्ले नहीं होगा। इसको अगर आप फिर से वीडियो पे कन्वर्ट करना चाहते हैं फिर से आपको इसको सिलेक्ट करना है, मोर पर जाकर आपको रीनेम करना है, रीनेम पर जाकर फिर से आपको एम पी फोर या फिर एम के भी कर देना है। ये जो वीडियो था फिर से आपको वीडियो पे कन्वर्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आइए बढ़ते हैं अपनी दूसरे ट्रिक की ओर। किसी भी फोटो वीडियो या फिर कोई सा भी फाइल को अगर आप हाइड कर कर रखना चाहते हैं, आपने किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रखा है, अब इस एप्लीकेशन को डिलीट कर दें। मैं जो प्रोसेस बता रहा हूं उस प्रोसेस से आप किसी भी फोटो वीडियो फाइल को काफ़ी आसानी के साथ हाइड कर पाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मेरे पास दो फोल्डर है। मैं एक फोल्डर को यहाँ से हाइड करूंगा और इस पर जो भी फोटो वीडियो है वो आपके गैलरी पे भी शो नहीं करेगा। तो आपको क्या करना है, जिस भी फोल्डर को आप हाइड करना चाहते हैं सिंपली आपको उसको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन मिलेगा, मोर पर क्लिक करना है। उसके बाद रीनेम करना है। रीनेम करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली इस लेटर के आगे आपको एक डॉट लगा देना है। डॉट लगाने के बाद आपको ओके करना है। फिर से अगर आप यहाँ पे ओके करेंगे आपका जो फोल्डर था वो यहाँ से गायब हो चुका है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने जो फोल्डर को यहाँ पे हाइड किया है वो फोल्डर यहाँ पे अभी शो नहीं कर रहा है। इस फोल्डर को अगर आप देखना चाहते हैं आपको क्या करना है, सिंपली इस थ्री लाइन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सेटिंग पे आना है। सेटिंग पे आने के बाद ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा शो हिडन फाइल्स का। सिंपली हम इसको यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से बैक आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं जिस फोल्डर को मैंने हाइड किया था वो फोल्डर यहाँ पर आ चुका है। इस फोल्डर को अगर आप फिर से नॉर्मल के जैसा करना चाहते हैं फिर से आपको इसको सिलेक्ट करना है, मोर पर क्लिक कर कर आपको रीनेम पर क्लिक करना है और इसका आगे जो आपने डॉट लगाया था उस डॉट को आपको हटा देना है। आपका जो फोल्डर है वो फिर से नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगा। आपका जो फोल्डर है वो यहाँ पर शो होने लगेगा। दोस्तों ये था Android phone का दो hidden feature जो मैंने आपको बताया। दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बतलाएं। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं अगले किसी वीडियो पे।